आज कंपैरिजन होगा पांच सिंपल रेडियोज के बीच में और इस वीडियो के पीछे दिमाग है तीन खास लोगों का। सबसे पहले हैं माई स्केलेटन और दूसरे हैं लोन रेंजर। कई बार आपने इनका नाम जो है इस चैनल पर सुना होगा और एक बहुत ही कमाल के शख्स हैं और मुझे पूरा विश्वास है कि एक बहुत ही बड़े कलेक्टर ये हैं। और तीसरे और आखिरी हैं हिमांश, जो जानना चाहते हैं कि टेक्सन और एक्स डेटा के बीच में किसका साउंड ज़्यादा बेहतर है। शुरुआत होगी दो बैंड्स वाले radio से और उसके बाद हम जाएंगे ग्यारह और बारह बैंड वाले radio की ओर। सबसे पहले है toshiba T X P R twenty, छोटा सा POCKET RADIO और इसका कलर आपको लेकर जाएगा आपके बचपन के ज़माने में, रेड और वाइट, जो देखने में बिल्कुल जैम और ब्रेड की तरह लगता है और हड्डियों और खून की तरह भी। और खून डोनेट करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन जब आप खून डोनेट करने जाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा सवाल आपसे किए जाते हैं, कहाँ से खून लेकर आए हो, किसका खून लेकर आए हो और बाल्टी में क्यों लेकर आए हो। लेकिन अभी ध्यान दीजिए इस radio की ओर, इसमें दो बैंड्स हैं, इसमें है एफ एम और ए एम। इसके अलावा इसमें है टेलीस्कोपिक एंटेना और इसे पावर मिलती है दो डबल ए बैटरीज से। और इस radio में ट्यूनिंग इंडिकेटर भी है और इसके अलावा यहाँ पर लिखा हुआ है ईयर। अगर आपको इस radio की आवाज़ कम लग रही है तो आप इसे सीधा अपने कान के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि ईयरफोन्स और हेडफोन्स इस radio के साथ आपको मुफ्त में नहीं मिलेंगे। और ईयरफोन्स और हेडफोन्स में आपको मोनो साउंड मिलेगा क्योंकि ये स्टेरियो साउंड सपोर्ट नहीं करता। और इसकी कीमत है एक हज़ार एक सौ निन्यानवे रुपये अमेज़न पर। और अब देखिए इसका साउंड और रिसेप्शन।
अस एह् निं बोलदे भी अज्ज अस कुछ करा तो अज्ज स्वस्थ है ना। स्वस्थ रहने तक अस अपनी इक आदतां बनानियां बहुत जरूरी। कोई कोई भी चीज़ ना धीरे धीरे बनो भी और से धीरे धीरे तिसरा विकास भी हो, है ना। एकदम जो कोई भी चीज़ ना तो बनदी ना तिसरा विकास होंदा। तो जो अस धीरे धीरे अज्ज अपनी आदतां सुधारनियां, से किथे ना किथे आने वाले वक्ता में एक अच्छा जो है तिसरा असें लाभ मिलो।
इसका रिसेप्शन काफ़ी अच्छा है, लेकिन इसका साउंड शायद आपको निराश कर दे क्योंकि ये उन लोगों के लिए बनाया गया है जिन्हें ऊंचा सुनना पसंद नहीं है। और यह है SONY ICF P26, एक छोटा सा POCKET RADIO, लेकिन जिस मटेरियल से इसे बनाया गया है वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। इसमें फिंगरप्रिंट्स और स्क्रैच बहुत ही आसानी से लग जाते हैं। ये वही मटेरियल है जिसे सोनी ने पी एस थ्री और पी एस फोर के फैट मॉडल्स में इस्तेमाल किया था। और इस radio को भी पावर मिलती है दो डबल ए बैटरी से। और इसमें दो बैंड्स हैं, ए एम और एफ एम। दो इंडिकेटर्स हैं ट्यूनिंग और बैटरी के लिए, लेकिन इसका एंटेना टेलीस्कोपिक नहीं है। और अब इसका भी साउंड और रिसेप्शन देख लीजिए।
राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने आज राष्ट्रपति भवन में दूसरे नागरिक अलंकरण समारोह में वर्ष 2023 के चौवन पद्म पुरस्कार प्रदान किए। राष्ट्रपति ने पहले नागरिक अलंकरण समारोह में 22 मार्च को तीन पद्म विभूषण, चार पद्म भूषण और सैंतालीस पद्मश्री पुरस्कार प्रदान किए थे।
रिसेप्शन काफ़ी अच्छा है और साउंड भी अच्छा है। बेस और ट्रेबल का काफ़ी अच्छा बैलेंस है, लेकिन ये ज़्यादा लाउड नहीं है। लेकिन अच्छी बात यह है कि आप इसमें स्टेरियो ईयरफोन्स और हेडफोन्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये स्टेरियो साउंड को सपोर्ट करता है। और इस radio की कीमत है दो हज़ार दो सौ रुपये, जो कि बहुत ही ज़्यादा है। इस महंगाई भरे ज़माने में जहां मरना भी मुश्किल है, डेड बॉडी को सजाओ, रोने वाले को चाय पिलाओ, लकड़ी लाओ, गड्ढे खोदो और अजीब अजीब बातें सुनो और बनावटी आंसू बहाने वाली औरतों का ग्रुप। जब तक ये ग्रुप मरने वाले शख्स के घर से कुछ मीटर दूर होता है, तब तक ये सारी औरतें अपने सूट और साड़ियों की बातें कर रही होती हैं, टीवी सीरियल के मरे हुए पति की बातें कर रही होती हैं, गहनों की बातें कर रही होती हैं, खूब सारी चुगलियां कर रही होती हैं और बहुत ही ज्यादा हंसी मजाक कर रही होती हैं। लेकिन जैसे ही ये सारी औरतें मरे हुए शख्स के घर के पास पहुंचती हैं, इन्हीं में से एक औरत कहती है, थ्री टू वन, और गीदड़ों की तरह रोना चालू। सीधे शब्दों में कहूं तो इस radio की कीमत बहुत ही ज्यादा है और इसे तभी खरीदें अगर आपके पास फालतू के पैसे हैं। और यह है Panasonic R F P five zero D और इसमें भी दो बैंड्स हैं, एफ एम और ए एम, और ये भी डबल ए बैटरीज के साथ चलता है और इसमें आप मोनो ईयरफोन का इस्तेमाल कर सकते हैं जो आपको इसके साथ बिल्कुल मुफ्त मिलेगा, एकदम मुफ्त। और ये छोटा है, लाइट वेट है और POCKET RADIO है और किचन में काम करने वाले लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा गिफ्ट है। इसलिए नहीं क्योंकि आप काम करते करते इसके जरिए गाने सुन सकते हैं और समाचार सुन सकते हैं, बल्कि इसलिए कि ये आपके किचन के सारे बर्तनों के साथ हंड्रेड परसेंट मैच करता है। लेकिन इसका एंटेना टेलीस्कोपिक नहीं है, लेकिन इसमें ट्यूनिंग इंडिकेटर है और इसका स्केल लुमिनस है। थोड़ी देर इसे रोशनी दिखाइए, फिर अंधेरा करिए और इसका स्केल जगमगा उठेगा। और अब देखिए इसका साउंड और रिसेप्शन।
बाइसी नासोम हालिङा हिंदू धर्म मने च्यानु ताङे स्वाली तेक तिवारङ तोन्यो। नासोम हनुमान जयन्ती तिवारङ से देशो वारी दो खुशी स्मन्यो मदे। जुदियारोपंग हनुमान जन्म उत्सव नामंग स्मनेज। हनुमान जयंती ख्यान्ता चतरंगोलु शुक्ल पक्षु पुण्याम्या मनेस्न्यो।
रिसेप्शन बहुत अच्छा है और शार्प साउंड है, एकदम कड़क। और इसकी कीमत है एक हजार चार सौ तिरानवे रुपए अमेजॉन पर। और यह है xhdata D two one nine और ये कड़ी टक्कर देता है tecsun R nine zero one two को। इसमें ग्यारह बैंड्स हैं, एफ एम, ए एम और नौ शॉर्ट वेव। और अगर आप एक ऐसे इलाके में रहते हैं जहां पर रिसेप्शन बहुत ही ज़्यादा अच्छा है तो ये radio आपको बिल्कुल भी निराश नहीं करेगा। और इसे भी दो डबल ए बैटरीज की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन आप इसे अडेप्टर के साथ भी चला सकते हैं। और इसमें टेलीस्कोपिक एंटेना भी है, लेकिन ट्यूनिंग इंडिकेटर नहीं है। स्लिम है, लुक अच्छा है और क्वालिटी और फिनिशिंग कमाल की है और पॉकेट साइज है। चाहे आपके पॉकेट्स में मूंगफली, चने, बबल गम, कैंडीज, जबड़े की एक्सरसाइज की कोई भी चीज़ हो, ये फिर भी आपके पॉकेट में फिट हो जाएगा। और अब इसका भी साउंड और रिसेप्शन देख लीजिए।
भाजपा के रणधीर शर्मा ने प्रश्नकाल के बाद नगर निगम शिमला के वार्डों की संख्या घटाने का मुद्दा उठाया और कहा कि जब विधानसभा का सत्र चल रहा है तो सरकार बार बार अध्यादेश क्यों ला रही है।
रिसेप्शन काफ़ी अच्छा है और साउंड भी काफ़ी अच्छा है और बहुत ही ज़्यादा लाउड भी है। और इसके साथ भी आप ईयरफोन्स और हेडफोन्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस radio की कीमत पहले थी एक हज़ार चार सौ चौदह रुपये, लेकिन अब इस radio की कीमत है एक हज़ार दो सौ साठ रुपये, जो कि अच्छी बात है। और एक्स डेटा एक बहुत ही अच्छा ब्रांड है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी के रेडियोज ये बनाते हैं। और अगर आपको एक ऐसा radio चाहिए जिसकी कीमत दो हज़ार रुपये से कम है, जिसमें बैंड्स ज़्यादा हैं, जो अडेप्टर के साथ भी चलता है और जिसका साउंड भी अच्छा है, तो xhdata D two one nine एक बहुत ही अच्छी चॉइस है। और आखिरी radio है tecsun R nine zero one two, classic style, बड़ा ट्यूनिंग डायल स्केल और शानदार पर्सनैलिटी। इस radio में बारह बैंड्स हैं और ये बहुत ही ज़्यादा स्लिम है, पॉकेट साइज है और दो डबल ए बैटरीज के साथ चलता है और आप इसे अडेप्टर के साथ भी चला सकते हैं। इसमें टेलीस्कोपिक एंटेना है, ट्यूनिंग इंडिकेटर भी है और आप इसके साथ ईयरफोन्स और हेडफोन्स का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और अब देखिए इसका साउंड और रिसेप्शन।
और बे बे गप्पा ठप्पा बाद तो इन बाद भी आसा भगवती भारद्वाज तिनी संगणी रा मेई लोड़ी शिवादासी खाड़े बाजारा ए लोग छूना और गलबात आसरी जारी रोनी।
इसका sound X data D two one nine से थोड़ा ज़्यादा बेहतर है। बेस और ट्रेबल का परफेक्ट ब्लेंड है और रिसेप्शन भी अच्छा है। इस radio की सिर्फ एक ही प्रॉब्लम है और वो प्रॉब्लम है इसकी कीमत। पहले इसकी कीमत थी पंद्रह सौ साठ रुपये, लेकिन अब इसकी कीमत है दो हज़ार तीन सौ अट्ठानवे रुपये, जो कि बहुत ही ज़्यादा है। लेकिन फिर भी अगर आप सोनी पी ट्वेंटी सिक्स खरीदना चाहते हैं तो मैं कहूँगा कि उससे बेहतर ऑप्शन tecsun R9012 है। ज़्यादा बैंड्स हैं, साउंड अच्छा है, रिसेप्शन अच्छा है और ज़्यादा बैंड्स यानी कि ज़्यादा radio प्रोग्राम्स। तो ये थे कुछ सिंपल रेडियोज जिन्हें आप अभी खरीद सकते हैं और इनकी क्वालिटी, फीचर्स और कीमत के बारे में अब आप जान चुके हैं। कौन सा radio आपको खरीदना है ये फैसला आपके ऊपर है। अपना ध्यान रखिएगा, मिलते हैं अगले वीडियो में।